Hey everyone, welcome back to another video. उम्मीद है लास्ट वाली वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में हम लोग HTML elements को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो HTML element होता है वो ओपनिंग और क्लोजिंग टैग को डिफाइन करता है, और HTML में जो एलिमेंट होता है वो ऑलवेज ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के सेंटर में ही राइट किया जाता है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि हम ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के सेंटर में हेडिंग लिखें, पैराग्राफ लिखें या कोई भी इमेज यूज़ करें तो वो हमारे पास क्या होती है, वो हमारे पास HTML element ही होता है। होपफुली आपको HTML element का पता चल गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है nested HTML elements. तो जो nested HTML जो होते हैं, यानी टैग के अंदर टैग यूज़ करने को नेस्टेड कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि मैंने HTML के टैग के अंदर बॉडी के टैग को नेस्ट किया है, ऐसे ही बॉडी के टैग में मैंने एच वन को और पी को नेस्ट किया है। यानी टैग के अंदर टैग यूज़ करने को हम क्या कहते हैं, नेस्टेड एलिमेंट कहते हैं। होपफुली आपको nested elements के बारे में पता चल गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा empty HTML element. Empty HTML elements क्या होते हैं, जैसे कि अभी हमने इससे पहले हमने एक, हमने एलिमेंट्स के बारे में डिस्कस किया था, उसमें हमने क्या देखा था कि ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के सेंटर में जो राइट कंटेंट राइट किया जाता है वो क्या होता है, वो एलिमेंट होता है। बट empty element के अंदर कोई एलिमेंट नहीं होता, यानी हम जिस तरह पी के टैग में एच के टैग के सेंटर में कंटेंट राइट करते हैं, तो यहाँ empty elements के अंदर ऐसा कुछ भी हम राइट नहीं करते। ये इट सेल्फ क्लोजिंग टैग होते हैं, इनका कोई क्लोजिंग टैग भी नहीं होता और ना ही इनका कोई एलिमेंट होता है। ये इट सेल्फ क्लोजिंग टैग ही होते हैं। लाइक यहाँ पर हमने दो टैग के डिस्कस किया है, जैसे कि बी आर का टैग और एच आर का टैग। बी आर का टैग हमें लाइन ब्रेक करने के लिए यूज़ करते हैं, यानी नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए, और एच आर का टैग क्यों यूज़ होता है, हॉरिजॉन्टली लाइन क्रिएट करने के लिए एच आर का टैग यूज़ करते हैं। और ये सिंपली सिर्फ इतना ही लिखा जाता है, लेस देन ग्रेटर देन के सेंटर में बी आर और एच आर। तो इनका कोई क्लोजिंग टैग नहीं होता और इनका कोई एलिमेंट नहीं होता। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास है कि HTML में दो तरह के केस होते हैं, एक सेंसिटिव, एक नॉन केस सेंसिटिव, एक केस सेंसिटिव और एक नॉन केस सेंसिटिव। यानी जो HTML में जो टैग्स हम यूज़ करते हैं वो नॉन केस सेंसिटिव होते हैं, यानी उसमें हम लोअर केस यूज़ कर लें या अपर केस यूज़ कर लें, यानी कैपिटल लिख लें या स्मॉल लिख लें तो कोई इफेक्ट नहीं होता। बट HTML में कुछ केस सेंसिटिव भी होते हैं, तो वो हम अपने आने वाली नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम इसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करके देख लेते हैं। तो आज के हमने टॉपिक में जो भी तीन टॉपिक्स कवर किए हैं वो कौन-कौन से हैं, वो हमारे पास एलिमेंट्स हैं, nested elements हैं और empty elements हैं। तो चलिए सबसे पहले हम फाइल क्रिएट कर लेते हैं। फाइल पर जाएंगे, न्यू फाइल पर जाएंगे और यहाँ पर हम लिखते हैं HTML elements और डॉट HTML के साथ ही हम इसको सेव करेंगे। जैसे इंटर प्रेस करेंगे हम इसको पाथ दे देंगे और इसको कर देंगे। तो ये देखिए हमारे पास लेस देन और ग्रेटर देन का साइन शो हो रहा है, इसका मतलब फाइल क्रिएट हो चुकी है। तो चलिए हम सबसे पहले HTML का बेसिक स्ट्रक्चर राइट कर लेते हैं। तो ये HTML का बेसिक स्ट्रक्चर राइट कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ पर टाइटल चेंज कर देते हैं, ठीक है। आप लोग इसको खुद से भी राइट कर सकते हैं, बट अगर आप वी एस कोड यूज़ करें तो आप एक्सक्लेमेटरी मार्क्स जो है, जो यहाँ पर कीबोर्ड के ऊपर वन के यानी शिफ्ट वन प्रेस करेंगे तो आपको शो हो जाएगा। तो जैसे आप इसको करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो आपके पास ये बेसिक HTML का स्ट्रक्चर राइट किया हुआ आ जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पर क्या लिखते हैं। यहाँ पे एच वन का टैग राइट कर लेते हैं। अब इसके सेंटर में मैं लिखती हूँ हेलो क्लास। तो अब यहाँ पर जो हेलो क्लास है वो हमारे पास क्या है, वो एलिमेंट है अकॉर्डिंग टू HTML, क्योंकि ये एच वन के जो टैग है उसके सेंटर में राइट किया गया है, उसके ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के सेंटर में। तो ये हमारा क्या हो जाता है, ये हमारा एलिमेंट हो जाता है। तो नेक्स्ट देखते हैं, तो जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा जो था वो क्या था, नेस्टेड टैग्स। तो नेस्टेड टैग का मतलब क्या था कि टैग के अंदर टैग यूज करने को हम क्या कहते थे, नेस्टेड कहते थे। जैसे कि मैं यहाँ पे एच वन का टैग यूज़ करती हूँ एक, ठीक है, एच वन के अंदर लिखती हूँ हाई, देन मैं यहाँ पे पी का टैग लिखती हूँ जिसमें मैं लिखती हूँ फाइंड what अबाउट यू ओके तो देखिए, मैंने यहाँ पे दो टैग्स ऐड कर दिए हैं। अगर मुझे अब इन दोनों टैग्स को मूव करवाना है या इनको स्टाइल करना है तो मुझे इन्हें सेपरेट सेपरेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं चाहती हूँ कि ये दोनों इकट्ठे ही मूव कर जाएं, तो मैं इन दोनों को एक रैप टैग यानी एक में एक टैग लिख के उस टैग के अंदर ऐड कर दूंगी, यानी इसको इन टैग्स को उस टैग के अंदर नेस्ट कर दूंगी। तो अभी देखिए यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, मैं एक यहाँ पर डिव टैग लिखती हूँ, ठीक है। अभी ये क्लोजिंग टैग जो है इसको मैं इसके लास्ट में लिख देती हूँ, ठीक है। तो अब देखें, अब मुझे इनको मूव करवाना इजी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों एक ही टैग के अंदर हैं, तो मैं जो भी स्टाइलिंग, जो भी इनको मूव करने के लिए प्रॉपर्टीज यूज़ करूंगी वो मैं डिव के टैग को अप्लाई करूंगी, तो वो इन दोनों को अप्लाई हो जाएंगे। तो इसी तरीके से टैग के अंदर टैग यूज़ करने को नेस्टेड टैग्स या एलिमेंट्स कहते हैं, और इनका यूज़ भी ऐसे होता है जैसे मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो होपफुली आपको ये भी समझ आ गया होगा। तो नेक्स्ट जो हमारा था वो था empty elements. तो empty elements क्या होते हैं, जैसे कि अभी हमने स्टार्ट में देखा था एलिमेंट्स का जो ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के सेंटर में आते थे, बट empty elements जो होते हैं उनका ना ही कोई क्लोजिंग टैग होता है और ना ही उनका कोई एलिमेंट होता है, तो इसी वजह से उनको एम्प्टी एलिमेंट कहते हैं। तो empty एलिमेंट में हमने दो एलिमेंट्स देखे थे, कौन कौन से, बी आर और एच आर का टैग। तो अभी हम यहाँ पर, मैं चाहती हूँ एच वन के टैग और पी के टैग के सेंटर में एक हॉरिजॉन्टली लाइन क्रिएट हो जाए। तो इस लाइन को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पर इसके सेंटर में एच आर का टैग यूज़ कर लूँगी। तो यहाँ पे जैसे ही मैं एच आर लिखती हूँ तो इसके सेंटर में एक लाइन क्रिएट हो चुकी होगी। तो इसको दिखाने के लिए मैं आपको इसको सेव करते हैं ब्राउज़र पर जाके। तो ये देखें यहाँ पे हाई और पैराग्राफ के टैग के सेंटर में एक लाइन क्रिएट हो चुकी है। देन वापस आते हैं और मैं अगर यहाँ पर एक और एच टू का टैग ऐड करती हूँ, तो अब देखें, अब इन दोनों को वैसे अच्छा मैं आपको ऐसे ब्राउज़र पे शो करवाती हूँ, ये देखें। इनको रिफ्रेश करती हूँ तो ये बिल्कुल ऐसे आ जाते हैं, यानी इनमें थोड़ा सा गैप है, लेकिन अगर मैं इनमें गैप ज़्यादा देना चाह रही हूँ या लाइन ब्रेक करनी होती तो मैं क्या करती, मैं यहाँ पर बी आर टैग यूज़ करती। तो अब आप इसमें डिफरेंस देखेंगे कि ये देखें तो ये एक स्टेप नीचे आ चुका है। तो लाइन ब्रेक यानी बी आर जो है ये इस तरह काम करेगा, लाइन ब्रेक करेगा, एच आर जो है हॉरिजॉन्टली लाइन क्रिएट करेगा, और जो nested element जो हमने देख लिए हैं वो किस तरह यूज़ होंगे ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो होपफुली आपको ये भी प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट जो करके मैंने दिखाया है ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। तो आप इसे ज़रूर इम्प्लीमेंट करके देखिएगा, अगर करेंगे तभी आप प्रैक्टिस करेंगे, तभी आप इसमें अच्छे ग्रिप कर सकते हैं। होपफुली आपको आज के टॉपिक्स क्लियर हो गए होंगे। तो हम अपनी नेक्स्ट आने वाली वीडियोस में HTML tags और एट्रीब्यूट को डिस्कस करेंगे, और ये नेक्स्ट वीडियो भी बहुत हेल्पफुल होने वाली है आप लोगों के लिए। तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए।